आज का जो वचन है बहुत अच्छा है। मैं आपको सच कह रहा हूं, आज का वचन आपका जीवन बदल देगा। Praise the Lord. घमंड, आज का जो टॉपिक है घमंड है। घमंड पता कैसे आता है आपके अंदर? इग्नोरेंस से आता है। जब आप इग्नोर करते हैं, जब आपके अंदर इग्नोरेंस का भाव आता है, व्यवहार आता है, विचार आता है, तो वो इग्नोरेंस आपके अंदर घमंड पैदा करता है। हालेलुया। फिर वो जो इग्नोरेंस है वो कठोरता में बदल जाती है, और वो कठोरता पाप में बदल जाता है। Bible कहती है कि घमंड से परमेश्वर नफरत करता है, घृणा करता है। इसलिए Bible में लिखा हुआ है मत्ती पांच का दो कि धन्य है वो जो मन के दीन है, क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है। जो मन के दीन है उन्हीं के लिए स्वर्ग का राज्य है। घमंडी आदमी के लिए स्वर्ग का राज्य ऐसा नहीं है। हालेलुया। आप सोचिए कि हम, शैतान हमारे चारों तरफ युक्तियां लगा रहा है, योजनाएं बना रहा है ताकि वो हमको खत्म कर सके। वो दूसरे आकाश पर इस समय है, याद है आपको? शैतान कहां पर है? दूसरे आकाश में। परमेश्वर कहां है? तीसरे आकाश में। हम कहां हैं? पहले आकाश में। तो जो तीसरे आकाश से परमेश्वर आपको आशीष देता है, वो दूसरे आकाश में शैतान जो रोक लेता है। हालेलुया। मैंने आपको लास्ट संडे बताया था, लेकिन उसका उपाय भी बताया था आपको। हालेलुया। तो धन्य है वो जो मन के दीन है, क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है। आपके अंदर आपको पता नहीं है कि अभिमान, घमंड परमेश्वर को पसंद नहीं है। इसलिए Bible में लिखा हुआ है, स्पेसिफिकली लिखा हुआ है दो बार, याकूब की पत्री चार का छह और पहला पतरस पांच का पांच। याकूब की पत्री चार का छह पढ़िए ध्यान से देखिए।
वह तो और भी अनुग्रह देता है।
हाँ,
इस कारण यह लिखा है, परमेश्वर अभिमानियों का विरोध करता है, पर दीनों पर अनुग्रह करता है।
परमेश्वर अभिमानियों का विरोध करता है और दीनों पर अनुग्रह करता है। एक बार पहला पतरस पांच का पांच भी पढ़िए।
इसी प्रकार से हे नवयुवकों, तुम भी प्राचीनों के अधीन रहो, वरन तुम तुम सब के सब एक दूसरे की सेवा के लिए दीनता से कमर बांधे रहो, क्योंकि परमेश्वर अभिमानियों का विरोध करता है, परंतु दीनों पर अनुग्रह करता है।
हाँ, एक ही वचन नए नियम में याकूब की पत्री में भी है और पतरस ने भी कहा है।
आप सोचिए कि पवित्र आत्मा इसको कितना इंपॉर्टेंट देता है। एक ही वचन बिल्कुल पास पास है, याकूब की पत्री चार का छह और पहला पतरस पांच का पांच, कि परमेश्वर अभिमानियों का विरोध करता है। आप सोचिए कि अगर आपका बॉस आपके विरोध में खड़ा हो जाए तो आप हिल जाएंगे कि यार खाने के वांदे हो जाएंगे, यार मेरा बॉस मेरे विरोध में आ गया। आपका पड़ोसी आपके विरोध में आ जाए, आपका दोस्त आपके विरोध में आ जाए, आपकी सास आपके विरोध में आ जाए, आपका ससुर आपके विरोध में आ जाए, आपका पति आपके विरोध में आ जाए, तो आप हिल जाएंगे कि यार ये क्या होगा, यार क्या करूं मैं, इधर भागेंगे उधर भागेंगे, प्रार्थना करेंगे, उपवास करेंगे कि क्या हो गया भाई, मेरा बेटा मेरे विरोध में, मेरी सास मेरे विरोध में। लेकिन अगर आप सोचिए कि परमेश्वर खुद आपके विरोध में होगा तो क्या होगा? कहीं नहीं लिखा हुआ किसी भी चीज अभिमानियों का विरोध करता है। अगर आपके मन में अभिमान है, परमेश्वर आपका विरोध करता है। किसी भी चीज का अभिमान, बुद्धि का हम अभिमान, पैसे का अभिमान, खूबसूरती का अभिमान, बोलने का अभिमान, गाने का अभिमान, किसी भी चीज का अभिमान हो सकता है। अगर आपके मन में अभिमान आ गया तो आप ये समझ लीजिए कि परमेश्वर आपके विरोध में है, इसलिए आप कुछ नहीं कर पाए। कहां जाएंगे आप, किससे मांगेंगे आप? वो सर्वशक्तिमान जो आपका विधाता है, जिसने अपने इकलौते पुत्र का बलिदान किया आपके लिए, वही आपके विरोध में है, क्योंकि आपके अंदर घमंड आ गया है। मैं अपने परिवार को खिलाता पिलाता हूं, मैं हूं आपको पैसा देने वाला, कोई भी चीज। हालेलुया। परमेश्वर नहीं चाहता कि आप में घमंड आए, इसलिए वो कहता है कि जो मन के दीन हैं वो ही स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करेंगे और कोई नहीं प्रवेश करेगा। राजा हिजकिय्याह जो बहुत बड़ा राजा था, बहुत सी उसको उसको ताकत थी, उसके पास राज्य थे, लेकिन जब वो आक्रमण, जो उसके ऊपर मोआब जाति ने आक्रमण किया, वो प्रभु के पास आया। पहला इतिहास बीस का दो तीन चार और बारह और सोलह सत्रह। हालेलुया। वो प्रभु के पास आया कि मैं निर्बल हूं। राजा क्या कहता है? मैं निर्बल हूं, मैं अज्ञानी हूं, हे पिता परमेश्वर मैं निर्बल हूं, यानी कि मुझमें बल नहीं है। राजा होने के बाद वो कह रहा है मैं निर्बल हूं, मैं अज्ञानी हूं, मेरे पास ज्ञान भी नहीं है और मेरी नजर तुझ पर लगी हुई है।
मेरी नजर किस पे लगी है? तुझ पर लगी हुई है। परमेश्वर सोलह वचन में बोलता है कि तू डर मत, तेरी लड़ाई मैं लड़ूंगा। कब लड़ेगा परमेश्वर आप, आपकी लड़ाई? जब आप दीन और नम्र बनेंगे, जब आप उसके सामने अपने आप को खाली करेंगे, नहीं मैं कुछ भी नहीं हूं पिता। जब आप घमंड को निकालेंगे। शैतान का मकसद ही है कि आपके अंदर घमंड आए। आप नौकरी मांगते हैं, मुझे नौकरी मिल जाए, नौकरी मिल जाए, नौकरी मिल जाए। प्रार्थना करते प्रार्थना करते हैं कि मुझे नौकरी मिल जाए, चालीस हजार की नौकरी मिल जाए, पचास हजार की नौकरी मिल जाए। पास्टर प्रार्थना करिए, लीडर्स प्रार्थना करिए, और एक बार प्रार्थना हो गई कि आपको नौकरी मिल जाए तो आपके अंदर घमंड आ जाता है। परमेश्वर बर्दाश्त नहीं करता। मुझे याद है काफी साल पहले हमारे एक बहन आती थी, हमारे लीडर जो पुराने लीडर हमारी बहन जानती हैं, उसके बच्चा नहीं हो रहा था, सोलह साल से उनको बच्चा नहीं था। क्या नाम था उसका? अंजलि। उसके बच्चा नहीं हो रहा था सोलह साल से, वो हर जगह घूम के आई, बच्चा नहीं हो रहा था। हमारे कलीसिया में आई। मैं घमंड नहीं करता हूं कि मैंने किया, करने वाला प्रभु है। और यीशु मसीह के नाम से हमने प्रार्थना की, उसको जुड़वा बच्चे हुए। खुशी की बात है, जुड़वा बच्चे हुए, लेकिन जैसे ही बच्चे हुए उसने चर्च आना बंद कर दिया, अपने बच्चों में रह गई। हमने कितना बुलाया, बहन आपके बच्चे आइए, नहीं नहीं टाइम ही नहीं मिलता, ये नहीं मिलता, वो नहीं मिलता। अभी तक कितने साल हो गए, अब तो बच्चे उसके दस दस साल के हो गए होंगे, दस बारह साल के। नहीं। अगर आप चर्च किसी उद्देश्य के लिए आ रहे हैं तो आप वापस जा सकते हैं। मेरे बच्चे की शादी हो जाए प्रभु, मैं चर्च आऊंगी, मैं चर्च आऊंगी, मेरी बच्चे की शादी हो जाए। आप आएंगे, आप समर्पित रहेंगे, Bible भी पढ़ेंगे, दशांश भी देंगे, और सब लोग कहेंगे कि हाँ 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 क्या यार समर्पित औरत है, समर्पित भाई है, मेरे बच्चे की शादी हो जाए, मेरे बच्चे की शादी हो जाए। और जहां बच्चे की शादी हो जाए खत्म, क्योंकि आपका उद्देश्य बच्चे की शादी था, आपका उद्देश्य प्रभु नहीं था। अगर आपका उद्देश्य प्रभु है, अगर आपका चर्च आने का मकसद प्रभु है, तो आप कभी पीछे नहीं हटेंगे। लेकिन अगर आपके मन का उद्देश्य, आपका प्रभु, आपका चर्च आने का उद्देश्य है कि साहब मेरी नौकरी अच्छी लग जाए, मेरा बच्चा अच्छा हो जाए, मेरे बच्चे की शादी हो जाए, मेरे बच्चे की बच्चे हो जाएं, तो तब तक जब तक परमेश्वर का आशीष तब तक ही है आप। उसके बाद जैसे ही हो जाएगा आप चले जाएंगे। यही शैतान की चाल है। तो परमेश्वर क्या चाहता है, यीशु क्या चाहता है कि आपके अंदर घमंड ना आए।
परमेश्वर के बारह चेले थे, यीशु के बारह चेले थे, और इन बारह चेलों में सबसे प्रिय चेला यीशु मसीह का कौन था? पतरस। सभी चेलों में घमंड आ गया था। आखिरी बार, आखिरी समय में घमंड आ गया उसको, उन चेलों को। और यीशु मसीह ने पतरस से कहा कि पतरस, बहुत ही सीरियस बात है। लूका बाईस उसका इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, हम उसको ध्यान से पढ़ेंगे और समझेंगे। लूका बाईस इकतीस, लूका twenty two, thirty one, thirty two, thirty three, thirty four. शमौन, हे शमौन, शैतान ने तुमको गेहूं की तरह पटकने के लिए मांग लिया है। आज जो मैं आपको बोलूं, मैं आपसे विनती करता हूं कि उसे ध्यान से समझिएगा। अगर आपने इस प्रचार को ध्यान से समझा, यह प्रचार आपका जीवन बदल देगा। मैं आपको सच कह रहा हूं, यीशु कभी भी आ सकता है। इस उसमें मत रहिए कि अरे अब तक नहीं आया, अगली बार हम लोग हो जाएंगे सीरियस, आगे हम सीरियस हो जाएंगे। नो, सीरियस हो जाइए अभी से, सीरियस अभी हो जाइए अभी से। आपको पता है प्रभु भोज क्यों लिया जाता है? प्रभु भोज की प्रथा क्यों परमेश्वर यीशु मसीह ने डाली है? ताकि आपके अंदर घमंड ना आए। इसलिए वो कहता है कि जब भी तुम मुझे याद करो तो इस मेरी देह को लिया करो, इस रोटी को लो, ताकि तुम्हारे अंदर ये एहसास हो कि मैं तुम्हारे लिए मरा था, ताकि तुम्हारे अंदर ये एहसास हो कि तुम मोल लिए हुए हो, तुम अपने नहीं हो। मैंने तुम्हें मंदिर बनाया लेकिन तुम अपने नहीं हो। पहला कुरिन्थियों छह का उन्नीस में लिखा हुआ है, ये वचन बाद में पढ़ेंगे, मैं आपको बता दूं, ये शरीर तुम्हारा मंदिर है, परमेश्वर का मंदिर है, पवित्र आत्मा उसमें वास करता है, लेकिन तुम अपने नहीं हो। आमीन। तो प्रभु भोज इसलिए दिया जाता है ताकि हमारे अंदर कहीं भी एक रत्ती भर भी घमंड नहीं आए। मैं कुछ भी नहीं हूं। Praise the Lord. पौलुस ने मुर्दों को जिंदा किया।
पौलुस ने मुर्दों को जिंदा किया, बड़े बड़े चमत्कार किए, उसके रुमाल से लोग चंगे होते थे। लेकिन Bible कहती है उसे एक कांटा चुभ गया, वो एक बीमारी उसे थी, और उसने प्रार्थना करी, तीन बार प्रार्थना की, परमेश्वर ये बीमारी ठीक कर दे। यीशु मसीह ने कहा नहीं, मेरा अनुग्रह तेरे लिए काफी है, मैं तुझे बीमारी, मैं तुझे ठीक नहीं करूंगा। उसने कहा ओके, क्या प्रभु ठीक नहीं कर सकता था? उसके लिए कुछ असंभव है? कहीं उसके अंदर घमंड ना आ जाए कि मैं तीसरे आकाश तक उठाया गया हूं, मैंने स्वर्ग देख लिया है, मुर्दों को जिंदा कर चुका हूं, मैं स्वर्ग की बोली जानता हूं, मैं स्वर्ग में जो होता था वो सब कुछ मैं देख चुका हूं, जो आने वाला कल है मैं देख चुका हूं। ये कांटा तेरे अंदर से नहीं हटेगा कि तेरे अंदर घमंड नहीं आए। पतरस के अंदर घमंड आ गया था और सभी चेलों के अंदर घमंड आ रहा था कि कौन बड़ा है, मैं बड़ा हूं, मैं बड़ा हूं। अंधकार उनके अंदर आया, घमंड उनके अंदर आया और शैतान ने उनको मांग लिया। क्या कहता है 31, जोर से पढ़िए ध्यान से।
शमौन, हे शमौन, देख, शैतान ने तुम लोगों को मांग लिया है कि गेहूं के समान पटके, परंतु मैंने तेरे लिए विनती की कि तेरा विश्वास जाता न रहे।
आमीन, आमीन, आमीन। हेलो, आप परीक्षा में पढ़ते हैं, Bible कहती है याकूब की पत्री एक का तीन कि जब भी तुम विभिन्न परीक्षाओं में पढ़ो तो इसे आनंद की बात समझो। Praise the Lord. परमेश्वर सिर्फ यही चाहता। यीशु मसीह मध्यस्थी की प्रार्थना क्या कर रहा है पता है आपको? हेलो, इब्रानियों सात का पच्चीस निकालिए। यीशु मसीह क्या प्रार्थना कर रहा है पिता परमेश्वर के दाहिनी ओर बैठकर स्वर्ग में इस समय, कि आपका विश्वास ना चला जाए। आप धरती पर हैं, Bible में यह नहीं लिखा हुआ कि आप यीशु मसीह को मान लेंगे तो आपको बीमारियां नहीं आएंगी, परीक्षा नहीं आएंगी, मुसीबतें नहीं आएंगी, नहीं लिखा हुआ ऐसा कहीं भी। ये लिखा हुआ लेकिन मुसीबत में मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। Hallelujah, praise the Lord. तो यहां पर वो क्या कहता है, पढ़िए इब्रानियों सात का पच्चीस।
इसीलिए जो उसके द्वारा परमेश्वर के पास आते हैं वह उनका पूरा पूरा उद्धार कर सकता है, क्योंकि वह उनके लिए विनती करने को सर्वदा जीवित है।
आमीन।
हमारे लिए परमेश्वर यीशु मसीह विनती कर रहा है परमेश्वर से, क्या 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 कर रहा है कि इनका विश्वास ना चला जाए। ये बीमार तो है, आपको पता है जैसे ही आप अपनी बीमारी की प्रार्थना करते हैं परमेश्वर उसी समय उत्तर देता है, उसी समय उत्तर देता है, लेकिन वो उत्तर आप तक पहुंचता नहीं है, रोक लेता है शैतान। शैतान का मकसद क्या है? आपको परमेश्वर से दूर करे, आपसे दूर करे। और क्या है? जिस दिन आपने इस बात को समझ लिया कि मैंने जो मांगा है वो मुझे मिलेगा, स्वर्ग से हो चुका है, लेकिन मुझ तक नहीं पहुंच रहा है, तो मुझे क्या करना है? अगर मुझ तक परमेश्वर का उत्तर नहीं पहुंच रहा तो मुझे क्या करना है? निरंतर प्रार्थना करना है। पहला थिस्सलुनीकियों पांच का अठारह, निरंतर प्रार्थना करते रहिए, होगा, होना ही है। जो आपने मांगा है वो परमेश्वर देगा। शैतान के पास क्या है? उसके उत्तर को रोक लेना, बस। उसके पास एक ही पावर है। प्रकाशित वाक्य में लिखा हुआ है कि वो गिरा दिया गया, अभी तक गिराया नहीं गया, अभी तक दूसरे आकाश में है वो। उसके पास एक ही है कि आपके लिए जो उत्तर परमेश्वर ने दिया उसको रोक लो, एक दिन दो दिन। और आप अगर मजबूत नहीं है, अगर आप समर्पित नहीं है, एक दिन दो दिन तीन दिन आप कहेंगे नहीं यार प्रभु नहीं, नहीं चाहता परमेश्वर मेरी प्रार्थना सुने, आप इधर भागेंगे उधर भागेंगे। हाँ, आपकी प्रार्थना सही होनी चाहिए। अभी आप बोले मैं प्रार्थना कर रहा हूं मुझे एक करोड़ की लॉटरी लग जाए और उत्तर के लिए आप वेट कर रहे हैं, ये गलत है। जो जायज प्रार्थना है परमेश्वर जरूर आपको देगा। आपको पता है परमेश्वर आपको इतना प्रेम करता है कि उसकी आत्मा आपको बोझ देती है प्रार्थना करने का, ताकि वो प्रार्थना पूरी करे। पवित्र आत्मा क्यों आपके पास है? आपको बोझ देती है। रोमियो आठ का छब्बीस पढ़िए कि वो बोझ देती है ताकि आप प्रार्थना करें और वो आपकी प्रार्थना को पूरा करे। हालेलुया। तो यहां पर जो पतरस था वो आजमाइश में आ गया, परीक्षा में आ गया, और यीशु मसीह का मकसद था कि ये विश्वास में ना चला जाए, लेकिन पतरस को घमंड था। यीशु मसीह पतरस के घमंड को चूर करना चाहते थे। उसका चुना हुआ चेला था पतरस, लेकिन उसके अंदर घमंड आ गया था। यीशु चाहते थे कि उसका घमंड चूर हो जाए, और यीशु उसे कहते हैं कि पतरस, हे शमौन शमौन, शैतान ने गेहूं की तरह तुझे पटकने के लिए मांग लिया है, लेकिन मैंने तेरे लिए प्रार्थना की है कि तेरा विश्वास ना चला जाए। आगे
उसने उससे कहा, हे प्रभु, मैं तेरे साथ बंदीगृह जाने वरन मरने को भी तैयार हूँ।
हाँ।
उसने कहा, हे पतरस,
हाँ, बस आप समझे घमंड। अरे यीशु आप क्या जानते हैं, मैं, मैं ही अकेला चेला हूं, मैं बंदी कर भी जा सकता हूं, अरे तेरे लिए मर भी सकता हूं, क्या बात कर रहे हैं आप, आपने मुझे पहचाना ही नहीं। क्या बोल रहा है उसके अंदर का घमंड। घमंड उसके अंदर है, बुद्धि बंद हो गई। जब आपके अंदर घमंड आता है आपकी बुद्धि बंद हो जाती है। बुद्धि आपकी बंद हो गई, उसकी बुद्धि बंद हो गई। अरे क्या बात कर रहे हैं, मैं जेल भी जा सकता हूं, अरे मैं आपके लिए मर भी सकता हूं, आप क्या बात कर रहे हैं। तब यीशु ने क्या कहा, चौंतीसवां,
उसने कहा, हे पतरस, मैं तुझसे कहता हूँ कि आज मुर्ग बांग न देगा जब तक तू तीन बार मेरा इनकार न कर लेगा कि तू मुझसे नहीं जानता।
मैं <laughs> तू मरने की बात कर रहा है, तू मेरे लिए जेल जाने की बात कर रहा है, अरे आज रात तू तीन बार मेरा इनकार करेगा जब तक मुर्गा बांग नहीं देगा। मैं आप जानते हैं यीशु मसीह उसका घमंड दूर करने के लिए उससे पाप करने के लिए कह रहा है। यीशु का इनकार करना समझ रहे हैं आप क्या है? व्यभिचार से बुरा पाप है। आप मसीह हैं, अगर आप दुनिया के सामने यीशु का इनकार करेंगे आप माफी के काबिल नहीं हैं। आपको पता है यीशु मसीह उसका घमंड चूर करने के लिए उसको अनुमति दे रहा है कि तू पाप कर, क्योंकि तेरा घमंड दूर होना चाहिए। तेरा जो घमंड है, मैं, मैं, मैं चाहता हूं तेरा मैं तेरे अंदर से निकले, तेरा मैं निकले अंदर से। हालेलुया। ध्यान दीजिए, कभी-कभी आपको परमेश्वर ऊंचा उठाने के लिए गिराता भी है। आपको पता है भजन संहिता 139 का 23 और 24 पढ़िए।
हे परमेश्वर, मुझे जांच कर जान ले।
हाँ, एक स-, एक सच्चे विश्वासी की प्रार्थना क्या होती है पता है? वो एक सच्चा विश्वासी जो होता है वो बंगला कार नहीं माँगता है, नौकरी नहीं माँगता है, एक सच्चा विश्वासी क्या मांगता है? पढ़िए तेईस और चौबीस, एक सौ उनतालीस, भजन संहिता एक सौ उनतालीस, तेईस, चौबीस।
हे परमेश्वर, मुझे जांच कर जान ले, मुझे परख कर मेरी चिंताओं को जान ले,
हाँ हाँ, उसकी चिंता क्या है? चौबीसवां,
और देख कि मुझ में कोई बुरी चाल है कि नहीं, और
आमीन। हेलो, वो चाहता कि मेरे अंदर कोई बुरी चाल तो नहीं है जिससे मैं अलग ना हो जाऊं तुझसे। मुझे कौन अलग कर सकता है? मेरी बुरी चाल। हेलो, अरे मुझे प्रभु मिला है, मुझे यीशु मिला है, मेरे यीशु ने मेरा उद्धार किया, यीशु ने मुझे पवित्र किया है। कहीं मैं कोई बुरी चाल ना चलूं जिससे मैं यीशु से दूर ना हो जाऊं। यह है आज, यह है मसीह, सच्चे मसीह की यह प्रार्थना है। मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे दौलत नहीं चाहिए, धन नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मान और सम्मान, मुझे नौकरी नहीं चाहिए, बस मैं प्रभु से दूर ना हो जाऊं। जिसने उद्धार की कीमत को समझ लिया, जिसने समझ लिया कि प्यार हम पाप से मुक्त हो चुके हैं। इसलिए नए नियम का पहला नियम पता क्या है? पहले ही प्रतिज्ञा, पहला परमेश्वर ने आज्ञा क्या दी है नए नियम की? पाप से घृणा करो। नए नियम में पहला आज्ञा क्या है? पाप से घृणा करो। अब जितना आप अपनी बीमारी से घृणा करते हैं, क्या आप उतना पाप से घृणा करते हैं? जितना आप अपनी बीमारी से, आपका सर दर्द हो जाए, अरे यार बहुत सर दर्द हो रहा था, जब तक ये सर दर्द निकल ना जाए आप चैन से नहीं बैठेंगे। ये करेंगे, वो करेंगे, बाम लगाएंगे, किसी से बोलेंगे बच्चे से दबा दे दबा दे, सिर का दर्द, सिर का दर्द, सिर का दर्द, तब तक आप चैन से नहीं बैठेंगे। क्या आप पाप के बारे में ऐसा करते हैं कि मैंने कोई पाप सुन लिया, या मैं, मुझसे कोई पाप हो गया, या मैं किसी पाप का विचार मेरे अंदर आ रहा है? नहीं, आपके अंदर ये बेचैनी होनी चाहिए कि नहीं, इस पाप को मेरे अंदर से निकलना है, मैं पाप को बर्दाश्त नहीं कर सकता। जितना आप बीमारी के लिए, जितना आप, आपको कैंसर हो जाए, अगर आपको सुई लेने में दिक्कत होती है, अगर आपको कांटे में दिक्कत होती है, अरे यार दर्द होगा, लेकिन आप, आप जाइए डॉक्टर के पास, अगर सर ऐसा है आपका ये पूरा चीर करना पड़ेगा, लेकिन गारंटी है दस लाख रुपए भी लगेगा और आप, आप कैंसर निकल जाएगा। आप कहीं कर दो सर, मैं अपना मकान बेच दूंगा और चीर फाड़ भी कर लो आप सर, मैं दर्द सहने के लिए तैयार हूं, मेरा कैंसर निकल जाए। कभी पाप के लिए ऐसा सोचा है?
कैंसर अगर आपको है तो आप स्वर्ग जा सकते हैं, लेकिन अगर पाप है तो आप स्वर्ग नहीं जा सकते। ये याद रखिएगा, अगर पाप है तो स्वर्ग नहीं जा सकते। Praise the Lord. तो एक मसीह की चिंता क्या है? कि मैं कहीं कोई बुरी चाल ना चलूं। आमीन। और यहां पर पतरस ने इनकार कर दिया तीन बार, और परमेश्वर ने, यीशु मसीह ने इनकार करने दिया। ओ चलो इनकार करो मेरा, मैं प्रभु हूं। क्या देखा था आपको पता है? आपने कुछ नहीं देखा है। पतरस ने यीशु मसीह का रूपांतरण देखा था। मत्ती सत्रह पढ़िएगा अध्याय, परमेश्वर की वाणी सुनी थी। आमीन। उसके बाद उसने यीशु का इनकार किया था। आप समझते हैं? आप अगर रोज चर्च आते हैं और अगर आपने अपने आप को नहीं संभाला छोटी-छोटी बातों में, शैतान आपको खत्म कर देगा, खत्म कर देगा आपको। पतरस ने यीशु का इनकार किया और उसके बाद क्या हुआ? इनकार किया और Bible कहती है रोया, रोया। आपको पता है रोते समय क्या सोच रहा था वो? अब मैं प्रेरित नहीं रहा, अरे मैंने यीशु का इनकार किया, मैं अब प्रेरित नहीं, मैं परमेश्वर का दास नहीं, मैं चेला बनने के योग्य भी नहीं हूं, नहीं अब मैं क्या करूंगा, मैं कुछ नहीं, मैं प्रभु की सेवा कर ही नहीं सकता, मैं कुछ भी नहीं हूं। और तिब्रियास झील में वो मछलियां पकड़ने के लिए गया। याद है आपको? यूहन्ना इक्कीस, तिब्रियास झील में वो अपने दोस्तों के संग मछली पकड़ने के लिए गया। हालेलुया। और वो मछली पकड़ने के लिए गया और वचन कहता है कि दूर किनारे पर यीशु मसीह एक अंगीठी लिए हुए बैठे थे, उस पर रोटियां बना रहे थे, मछलियां सेक रहे थे। एक मां का प्यार। हालेलुया। वहां यीशु ने बताया कि परमेश्वर आपसे मां जैसा प्रेम करता है। वो आप कुछ भी उसका इनकार कर देंगे लेकिन वो आपको नहीं छोड़ना चाहता, वो आपको नहीं छोड़ सकता। पतरस ने यीशु का इनकार कर दिया था, लेकिन फिर भी यीशु उससे मिलने के लिए किनारे पर बैठा हुआ था। ये है मेरा प्रभु, ये है मेरा यीशु।
आप गलती कर देंगे, आप इनकार करेंगे, आप उससे रूठ जाएंगे, आप उसकी निंदा करेंगे, फिर भी वो आपके पीछे पीछे आएगा। आमीन। ये है मेरा यीशु, ये है मेरा प्रभु। कुछ नहीं मांगता वो आपसे, कुछ नहीं मांगता वो आपसे। हालेलुया। और क्या किया उसने? मछली पकड़ रहा था, क्योंकि उसने सोच लिया था अब मैं इस काबिल नहीं, मैं कुछ भी नहीं, I am nothing. जैसे ही पतरस ने अपने मन में लाया कि I am nothing, यीशु मसीह ने बुलाया, आजा पतरस। यीशु मसीह आप, मैं। पतरस, क्या इन सबसे ज्यादा तुम मुझसे प्यार करता है? पतरस ने इनकार किया था तीन बार। यीशु मसीह ने तीन बार उसके मुंह से प्यार का अंगीकार करवाया। तीन बार उसके मुंह से प्यार का अंगीकार कराया कि हां मैं यीशु तुझसे प्यार करता हूं, हां मैं यीशु तुझसे प्यार करता हूं, हां मैं यीशु तुझसे प्यार करता हूं। आमीन, आमीन, हालेलुया। जिस दिन उसका घमंड चूर हो गया, जिस दिन उसे एहसास आया कि हम नथिंग, मैं कुछ भी नहीं हूं, मैं कुछ भी नहीं हूं यीशु के बिना, मैं कुछ भी नहीं हूं प्रभु के बिना। जिस दिन मेरे भाई मेरी बहन आपके अंदर यह एहसास होगा कि मैं कुछ भी नहीं हूं अपने यीशु के बिना, वो आएगा, वो आपके पास आएगा और आपको गले लगाएगा। मैं सच कह रहा हूं, वो आपसे बहुत प्रेम करता है। ये मत सोचिए कि मैंने ये गलती की है, मैंने ये गलती की, मैंने ये पाप किया है तो आप परमेश्वर मुझे माफ नहीं करेगा। नहीं, वो आपको पापों से बचाने के लिए आया है। Bible में पहला प्रॉमिस आपको पता है, मत्ती एक का इक्कीस। Bible में पहला प्रॉमिस क्या है? पहला प्रॉमिस, नए नियम का पहला प्रॉमिस, नए नियम का पहला प्रॉमिस क्या है? मैं तुझे क्षमा करूंगा नहीं है, मैं तुझे नरक से बचाऊंगा नहीं है। पहला प्रॉमिस क्या है? पहला मत्ती एक का इक्कीस।
वह पुत्र जनेगी और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वह अपने लोगों का उनके पापों से उद्धार करेगा।
आमीन। जिस दिन आपने यीशु को स्वीकार कर लिया ना, वो आपको पाप नहीं करने देगा, वो आपको पाप से बचाएगा।
यीशु वो ज्योति है। एक बार यीशु की ज्योति अपने अंदर धारण करके देखिए मेरे भाई मेरी बहन, आप निकल नहीं पाएंगे। हो सकता है आपके पड़ोसी, आप हो सकता है आपका घर में आपके सदस्य आपको रोक लें, आपका शरीर तो रुक जाएगा लेकिन आपकी आत्मा नहीं रुकेगी। आपकी आत्मा तड़पेगी यीशु से मिलने के लिए कि हमको यीशु से मिलना है। हो जाइए, रम जाइए यीशु में, सच कह रहा हूं, और कोई कोई दूसरा रास्ता नहीं है। ईमानदारी रहिए अपने प्यार में, यीशु से प्यार करने में ईमानदार रहिए। Praise the Lord. मेरा इनकार कर दे, तू मेरा इनकार करेगा। हालेलुया। यीशु जैसा प्यार कोई नहीं कर सकता, कोई नहीं कर सकता। बाईस का अट्ठाईस पढ़िए, देखिए आप, देखिए बाईस का अट्ठाईस में क्या कहता है यीशु मसीह।
तुम वह हो जो मेरी परीक्षाओं में लगातार मेरे साथ रहे।
आमीन। अभी कुछ ही घंटों के बाद पतरस यीशु मसीह का इनकार करने वाला है। ध्यान दीजिए, अभी कुछ ही समय के बाद, कुछ घंटों के बाद पूरे चेले यीशु मसीह को छोड़कर जाने वाले हैं। लेकिन वो क्या बोलता है कि तुम हर परीक्षा में मेरे साथ रहे हो। उनतीसवां पढ़िए।
और जैसे मेरे पिता ने मेरे लिए एक राज्य ठहराया है, वैसे ही मैं भी तुम्हारे लिए ठहराता हूँ।
आमीन, हालेलुया, आमीन।
आमीन, आमीन।
उनतीसवां तीसवां वचन कहता है मैं तेरे लिए राज्य ठहराता हूं, और इकतीसवें, बत्तीसवें, तैंतीसवें में मैं उसका इनकार करता है, और वो जानता है कि वो इनकार करने वाला है। आप कैसे भी, आप हो सकता है उसे याद ना करें, आप हो सकता है प्रार्थना ना करें, आप कैसे हो, उसने आपको चुना है, आपके लिए उसने राज्य ठहरा चुका है वो। हेलो, आपको समझ ही नहीं आ रहा, आपको समझ ही नहीं आ रहा। अगर आपको समझ में आ रहा, कूदते आप, कूदते आप। आप सोचिए, कुछ ही घंटों के बाद उसके चेले उसको छोड़कर जाने वाले हैं। उन्हीं चेलों को कह रहा है कि मैं जानता हूं कि तुम मेरे साथ परीक्षाओं में मेरे साथ रहे हो, जो परमेश्वर ने मेरे राज दिया वो राज मैं अब तुम्हें देता हूं। मैं वो जानता है कि कुछ ही घंटों के बाद ये चेले मुझे छोड़ जाएंगे, आमीन। इसलिए वो कहता है कि मैं तुम्हारे लिए प्रार्थना करूंगा कि तुम्हारा विश्वास ना चला जाए। इसलिए मेरे भाई अपना विश्वास मत भेजिए। आपकी बीमारी ठीक नहीं हो रही है, कोई चिंता मत करिए, होगी। आपके घर की परिस्थिति ठीक नहीं हो रही है, कोई चिंता मत करिए, होगा ठीक। आप निरंतर प्रार्थना करिए और परमेश्वर के वचन पे चलते रहिए। मैं आपको सच कह रहा हूं, वो महान पिता है, वो अपने शब्दों का पक्का है। आकाश और पृथ्वी टल जाएंगे लेकिन उससे मुख से निकले हुए वचन कभी नहीं टलेंगे। यस, याद रखिए, अपने विश्वास को रोज बढ़ाइए। जितनी परीक्षाएं बढ़े उतनी आपका विश्वास बढ़े। मेरा प्रभु मेरे साथ है, मैं अपनी ईमानदारी नहीं छोड़ूंगा, मैं अपनी मसीहत नहीं छोड़ूंगा, मैं यीशु मसीह का दामन नहीं छोड़ूंगा, मैं प्रार्थना करना नहीं छोड़ूंगा, मैं मांगना नहीं छोड़ूंगा, नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि मैं जानता हूं कि मेरा पिता, मेरा यीशु सर्वदा मेरे साथ है। इसलिए अपने विश्वास को कमजोर मत होने दीजिए। होगा, होगा ब्रदर, होगा। जिम्मी का मन बदलेगा, होगा, होगा, होगा। हम किससे मांग रहे हैं? उसके लिए कुछ भी असंभव है? तेरे बच्चा होगा, तेरे बच्चा होगा। मन से, समर्पित मन से, ईमानदारी से परमेश्वर के चरणों में समर्पित कर अपने आप। हालेलुया। मलिकी सिद्दीकी और इब्राहिम के बारे में आपने सुना है। हालेलुया। आपको पता है कि इब्राहिम के सामने मलिकी सिद्दीकी क्यों प्रकट हुआ? मलिकी सिद्दीकी इब्राहिम के सामने क्यों प्रकट हुआ? Praise the Lord. Hallelujah. चौदह, उत्पत्ति, उत्पत्ति चौदह, अट्ठाईस, अठारह से तेईस। उत्पत्ति चौदह, मैं आपके लिए बताता हूं कि इब्राहिम के सामने मलिकी सिद्दीकी अचानक क्यों आया। क्योंकि लूत को, लूत जो कि जो कि इब्राहिम का भतीजा था, उसको तकरीबन वहां के पांच राजाओं ने घेर लिया था और उसका सारा सामान, बीवी बच्चे सब कुछ उठाकर वो पांच राजा ले गए थे। लेकिन इब्राहिम के पास पांच, इब्राहिम के पास सेवक थे। कितने थे सेवक? 318, जो कि युद्ध कुशल में थे। हालेलुया। Bible कहती है, और वो उनके साथ गया और परमेश्वर के आशीर्वाद से उन्हें पांच राजाओं को उसने हराया और सारा सामान लेकर वो वापस आ रहा है। Praise the Lord. पांच राजाओं को पहली बार, ही is not, वो युद्ध नहीं करने वाला था, वो सेनापति नहीं था, उसको युद्ध नहीं करना था, उसका मकसद युद्ध करना नहीं था, लेकिन अपने बच्चे को, अपने भतीजे को बचाने के लिए उसने युद्ध किया। अब यहां पर मलिक सिद्दी सिद्दीकी उसके सामने आता है। Hallelujah, praise the Lord. अठारह पढ़िए,
तब शालेम का राजा मलिकिसिदक, जो परम प्रधान ईश्वर का याजक था, रोटी और दाखमधु ले आया और उसने अब्राम को यह आशीर्वाद दिया, परम प्रधान ईश्वर की ओर से जो आकाश और पृथ्वी का अधिकारी है, तू धन्य हो।
हाँ। हाँ। हाँ।
और धन्य है परम प्रधान ईश्वर जिसने तेरे द्रोहियों को तेरे वश में कर दिया है।
फर्स्ट, हाँ। हाँ,
तब अब्राहम ने उसको सब वस्तुओं का दशमांश दिया।
आमीन, हालेलुया। दशमांश आपके अंदर घमंड पैदा नहीं होने देता। Bible कहती है ना, चर्च में आपको बताया जाता है कि दशांश देना चाहिए। क्यों? कि आपके अंदर घमंड नहीं आना। जब भी आपके पास सैलरी आए, पांच हजार आए, पाँच पचास हजार आए, लाख रुपए आए, कुछ भी आए, पहला दशांश प्रभु का है। आपको पता है पुराने नियम में दशांश की आज्ञा थी और नए नियम में पता क्या है? पुराने नियम में कहा गया था टेन परसेंट दो, और नए नियम में पता क्या क्या है? नई वाचा क्या कहती है? हंड्रेड परसेंट उसका है, हंड्रेड परसेंट। आप जिस मकान में रहते हैं वो मकान के कागज में आपका नाम लिखा है, लेकिन जिस दिन आपने विश्वास कर लिया ये मेरा घर प्रभु का है, मैं इसमें सिर्फ रहता हूं, ये शरीर किसका है? मैं मंदिर हूं, इसमें रहने वाला कौन है? ये कार मेरी है, नाम मेरा लिखा है, लेकिन मालिक कौन है? तो नया नियम हमें सिखाता है कि संपूर्ण हर चीज प्रभु की है। हंड्रेड, मेरा हंड्रेड परसेंट प्रभु का है, टेन परसेंट नहीं है, हंड्रेड परसेंट प्रभु का है। तो इब्राहिम से टेन परसेंट मांगा उसने ताकि उसके अंदर घमंड ना आए। देखिए, पांच राजाओं को युद्ध से हरा कर आ रहा था इब्राहिम। परमेश्वर नहीं चाहता था कि उसके अंदर घमंड आए, क्योंकि परमेश्वर ने उसे युद्ध के लिए नहीं रचा था। परमेश्वर की योजना अलग थी। इब्राहिम से एक जाति बनाना चाहता था वो। हालेलुया। इसलिए उससे युद्ध के लिए नहीं था, तो कहीं घमंड ना आ जाए, इसलिए वो इब्राहिम को, इसलिए उसे मलिकी सिद्दीकी वहां पर लाया और मलिकी सिद्दीकी को उसने दशांश दिया। उत्पत्ति पंद्रह का एक निकालिए, जेनेसिस फिफ्टीन का एक।
इन बातों के पश्चात यहोवा का यह वचन दर्शन में अब्राम के पास पहुंचा, हे अब्राम, मत डर, तेरी ढाल और तेरा अत्यंत बड़ा प्रतिफल मैं हूँ।
हाँ। हाँ, युद्ध के बाद परमेश्वर ने उसे दर्शन दिया कि मैं हूं तेरी ढाल। तू ये मत सोच कि युद्ध तूने लड़ा है, तेरा युद्ध जो तू जीता है उसे मैंने लड़ा है। इसलिए कभी भी अगर हम अपने कामयाब हों, कभी भी हम अपने सर्विस में जीतते हैं, कभी अपने धंधे में जीतते हैं, कभी हम उत्तीर्ण होते हैं, कभी हम कोई भी बाजी जीतते हैं, घमंड मत आने दीजिए। करने वाला कौन है?
आपके बच्चे को हंड्रेड परसेंट मार्क्स आ गए, मत बोलिए कभी देखे मेरे बच्चे ने बहुत मेहनत की है तभी आज सौ प्रतिशत आए हैं। नहीं, परमेश्वर का आशीर्वाद मेरे बच्चे के ऊपर है, इसलिए मेरा बच्चा सर्विस कर, मतलब मेहनत कर सका, पढ़ाई कर सका, और परमेश्वर की बुद्धि ने इसे समझ दी ताकि वो याद याद कर सका। आमीन। कभी भी अपने अंदर कोई भी घमंड लाने की कोशिश मत करिए। किसी की हेल्प करते हैं, घमंड मत लाइए, देने वाला परमेश्वर। कोई भी चीज, हालेलुया, जो कुछ भी परमेश्वर ने हमको दिया है वो प्रभु की ओर से है। देखिए, इसी के लूत ने घमंड किया था। हालेलुया। तेरह का दस, उत्पत्ति तेरह का दस, जब ये लोग अलग हो गए, जब इनके नौकरों ने, इब्राहिम के नौकर और लूत के नौकर में आपस में लड़ाई हो गई, तो इन्होंने आपस में निर्णय लिया भाई तुम अलग रहो और मैं अलग रहता हूं। तो लूत ने अपनी आंखों पर भरोसा किया, उसने घमंड किया अपनी आंखों पर, और उसे सही जगह नहीं मिली। उसे मिला क्या? सदोम और अमोरा। पढ़िए क्या लिखा हुआ है, तेरह का दस।
तब लूत ने आंख उठाकर यरदन नदी के पास वाली सारी तराई को देखा कि वह सब सींची हुई है।
हाँ। हाँ,
जब तक यहोवा ने सदोम और अमोरा को नष्ट न किया था, तब तक सोअर के मार्ग तक वह तराई यहोवा की वाटिका और मिस्र देश के समान उपजाऊ थी।
आमीन, हालेलुया। जब उसने आंख उठाकर देखा, उसने भरोसा किस पे किया? अपनी आंख पर, और उसे सदोम और अमोरा मिला, जो बाद में नाश किया गया। आपको याद होगा उत्पत्ति अठारह और उन्नीस पढ़िएगा, उसमें उसमें सदोम और अमोरा का नाश लिखा हुआ है। Praise the Lord. इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं, आंख, अगर आपकी आंख जताए कि ये अच्छा है, आपकी आंख बताए, कभी निर्णय मत लीजिए। प्रार्थना करिए, परमेश्वर से मांगिए कि जो मेरी आंख देख रही है क्या सही है, क्या मेरी आंख के द्वारा जो मैं जज कर रहा हूं या निर्णय ले रहा हूं सही है? नहीं। हालेलुया। हमें भावनाओं में नहीं बहना है, हमें भावनाओं में नहीं बहना है, हमें वचन के अनुसार चलना है। Praise the Lord, hallelujah. इसलिए वचन के अनुसार चलकर वचन का आशीष पाइए मेरे भाई, और अपने अंदर कभी भी घमंड मत लिखिए। एक एक अंतिम वचन बताता हूं, एक्ट्स 17:26। ये वचन आपको बताएगा कि आज आप जो हैं या आप आगे होने वाले हैं, जाने वाले हैं, ये सब परमेश्वर का हिस्सा है, ये सब परमेश्वर की योजना है। एक्ट्स 17:26, प्रेरितों का काम 27, प्रेरितों का काम 17 का 26। देखिए ध्यान से समझिए, आप जहां पर हैं, आपने जो पाया है, आप जो पा रहे हैं, जो बिजनेस है या नौकरी है जहां आप रह रहे हैं, वो सब परमेश्वर की योजना का हिस्सा है। याद रखिए। इसलिए घमंड मत करिए कि मैंने ये घर बनाया, मैंने ये नौकरी बनाई, मैंने ये धंधा बनाया। देखिए क्या लिखा है, सत्रह का छब्बीस पढ़िए।
उसने एक ही मूल से मनुष्य की सब जातियां सारी पृथ्वी पर रहने के लिए बनाई है
उसने एक ही मूल से मनुष्य की हर जाति को पृथ्वी पर रहने के लिए बनाया है। आगे,
और उनके ठहराए हुए समय और निवास की सीमाओं को इसलिए बांधी है
और उसने उनके ठहराए हुए समय और सीमाओं को बांधा है। यहां पर आप इसलिए कभी आप आठ महीना आठ साल यहां रहते हैं, छह साल वहां रहता है, दो साल वहां रहते हैं, तीन साल रहते हैं कि नहीं रहते हैं, चेंज होता है, उसने बांधा है। हालेलुया। सत्रह का छब्बीस लिखा हुआ है, एक्ट्स सत्रह का छब्बीस। आगे,
कि वे परमेश्वर को ढूंढे, कदाचित उसे टटोल कर पाए तो भी वह हम में से किसी से दूर नहीं।
आमीन, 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 हालेलुया। ताकि आप परमेश्वर पर भरोसा करें, अपनी बुद्धि पर भरोसा ना करें कि मैंने कमाया है, मैंने ये घर पसंद किया है, ये वास्तुशास्त्र में अच्छा है, ये वहां से पूर्व से आना है, पश्चिम से जाना है, उत्तर से ऊपर, नीचे से, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। आप कितने भी वास्तुशास्त्र कर लें, कुछ उनकी औकात नहीं है, कीमत नहीं है। हर दिशा परमेश्वर ने बनाई है। परमेश्वर की बनाई हुई हर दिशा शुद्ध है और पवित्र है और अच्छी है, वहां बरकत ही बरकत है। इसलिए बिल्कुल बेफजूल की बातें हैं कि दरवाजा यहाँ होना चाहिए, दरवाजा मुझे किसी भी कोने में रख दो, मैं आशीष ही पाऊंगा। मैं परमेश्वर का चुना हुआ दास हूं। हालेलुया। इसलिए अपने अंदर घमंड किसी भी बात का मत आने दीजिए। परमेश्वर के लिए अपने आप को समर्पित करिए, अनुशासन लेकर आइए अपने अंदर। जब आप अनुशासन लेकर आएंगे तो घमंड नहीं आएगा। अगर आपके अंदर अनुशासन नहीं है, घमंड आएगा। अनुशासन, ये काम मुझे कब करना है, कैसे करना है, क्या मैंने जबान दी है, क्या बोला है, कमिटमेंट क्या है, उसके हिसाब से काम करना। कमिटमेंट पर अगर आप नहीं उतरेंगे सही परमेश्वर के साथ, क्योंकि वो वाचा का परमेश्वर है, तो आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। हालेलुया। आज का वचन समझ में आया? अच्छा लगा? अच्छा आप महसूस कर रहे हैं? <clears throat> अपने जीवन में उतारेंगे? घमंड करेंगे? हाँ, घमंड नहीं करना है हमें, घमंड आना ही नहीं देना है। मैं कुछ भी नहीं हूं, क्रूस हमें बताता है I am nothing. इस बात को कभी मत याद भूलिए। हालेलुया। प्रभु आपको आशीष दे। हालेलुया।